लोग दोस्तों के सवाब पाशा कट्यों से ठीकोंगे और आज शेयर कर रहे हैं अपनी वेजिटेबल गार्डन शेयर कर रहे हैं यह देखो मैंने तोरही के बेल गोई थी और यह अच्छे सिच्चे तभी हैं ही यह मरे JOHNS है यह मिर्ची के समतर में हर्वेस्ट के लिए है ऐसे और जार पर रहे है इन पर निया हो रही है मिर्ची के प्लाइन पर देखो कितने सारी मिर्चिया लगी हुई है कि यहां पर जो गिया थी उसको मैंने हर्वेस्ट कर लिया है और यहां पर अब यह देखो भी इंडिया लगनी स्टार्ट हो गई ही अथे स्टार्ट हो पर गणिया भी देखो गडवा थे ही यहां रदेती प्रेफी मिलेक्वर ने श्टार्टहू हुआ इतने करेले की बेल है अब इस पर कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ है अभी मतरव में अच्छी हो रही हैं आधि मिर्ची के पूर्ट वर्फ फ्लावरी में आप देख सकते तेंगे एच्छी इन जो मेरे पास दो तरह के बिर्ची के प्लांट है एक यह है जिसका मैंने खुट गर्पे बीच तयार किया तो शीड से तयार किया थी इसकी पोड तयार की थी और एक और एक वह दूसरे वाल उससे पहले आर्वेस्टिंग स्टार्ट हो भी है लेकिन इसके जाएगी है जम्दे के प्लांट इंपर भी फ्लावरिंग के लिए बड़ शानी स्टार्ट अब है अ जाए तो आए पैंगन की प्लांट से कर्फे सारे बैंगन हरवेस्ट कर चुके हैं फिर भी जो है इस पर काफी मत्रा में अब है फ्लावरिंग हो रही है यहां जो मेरे तो यहां पर मैं कुछ और लगाने की सोच रही है है तो यह देशी टमाटर हैं दीरे दीरे इस बॉपे में सबको निस कर तो घुल्भी प्लांट मेरा यह है और एक है तो इस पर मिर्चिया देखो ऐसे लगती है और इस पर सीदिल बैंगल के प्लांट पर देखो भी कितने मात्रा में बैंगल लगे हुए है प्याद भी मेरे कापी अच्छे हो गई है वह जो मेरी कद्दू के बेल पेठे के बेल है पंपकिन के बेल है तो उस पर भी आ रही है वापर जो टुमाटर थे उन पर भी व्लावरिंग आ रही है तो यह मेरे जो प्याज है दूसरे साइड ग्रो की यह वह यह वाले जो दिसी टुमाटर है भी मैं इनको खाड़ गूंगी तो उसके बाद यह मेरे गैंदे के अगर आपको ग्रो करनी है तो फ्रवरी के लाश्ट में इनकी रॉपाई स्टार्ट कर दो तो उसके बाद आपको पूरी गर्मिया जो है अच्छे से इनकी हर्विष्ट में लेगी कि यह देखो भी इस वेल पर भी एक तोरह यह है एक तोरह यह है वाफी मातरा में जो तोरह स्टार्ट होगी है